ग्यारविश अताबदी में विदेशी आकरमन कारी मुहम्मद सलार गाजी को मार कर देश के रक्षा करने वाले बहराईच के राजा सुहेल देव पासी पर बन रही अजई देवगन के फिल्म बैटल आफ बहराईच को लेकर विवाद शुरू हो गया है इंदोर में पासी समाज ने फिल्म में बहराईच के राजा सुहेल देव पासी की जाती को बदल कर फिल्म में सुहेल देव सिहं दिखाया जाने का विरोत किया है श्री पासी समाज उत्थान संगठन समीती इंदौर के प्रमुख जग मोहन वर्मा एवं रमेश चंदर कैथवास ने बताया कि जब महराजा सुहेल देव पासी थे तो फिर महराजा सुहेल देव सिहं क्यों दिखाया जा रहा है यहाँ पासी समाज का अपमान है सरकार तो राजा सुहेल देव पासी के नाम से डाक टिकेट भी जारी कर चुकी है तथा राजा सुहेल देव पासी के नाम से गासी पूर से मुंबई तक रेल गारी चल रही है श्री जग मोहन वर्मा ने कहा कि हम फिल्म के निर्मान पर स्वागत करते हैं किन्तु इतिहास के साथ छेड़ चाड़ बरदाश्ट नहीं होगी और पासी समाज फिल्म बैटल आफ बहराईच में राजा सुहेल देव पासी का नाम सुहेल देव सिहं करने का पूरुजोर विर रजा थे उन्होंने मसू शलार गाजी यू मार गिरा था और हिंदों की रक्षा की थी फिंग लेकिन अजह देवगन जो फिल्म मना रहे हैं उन्होंने सुहेल देव पासी ना लिख कर सुहेल देव सींग कर दिया इससे हमारे समाज में काफी रोव स्थ जगे जगे पर ग् सब्सक्राइब करते हैं लेकिन जाती बदलने का हम पासी समाज के सारे लोग विरोध करते हैं और एसा विरोध उत्तरप्रदेश बंबई आधी जगों पर हो चुका है कि राजा मारा सुहल देव पासी उनके नाम से बरस सरकार ने डाक टिकेट जारी किया है उनके नाम से गाजीपुर से मुमेकिट लिए ठेन चलती है हमें यह समझ में नहीं आ रहा है कि फिल्म अभी नेता अजय देगवन को सिंग लगाने की क्या उश्रक्ता पड़े इससे हमारे पासी समाज में काफी रोश है और हम इसका विरोध करते हैं हम उसको टागीज में चलने नहीं देंगे यह पूरा हमारा अकिलवारती इसतर का एलान है अगर यह पिक्चल लगाई गई तो हम उसको सिने में घर में चलने नहीं देंगे